चाचा रशीद अपने घर में अकेले रहते हैं जबसे इनकी बीवी इफ़त हारा इनको छोड़के गई है तो ये उदास से हो गए है ये कहानी सिर्फ चाचा रशीद की नहीं बल्के पूरे पाकिस्तान की है चलिए कहानी शुरू करते हैं ये क्या हो गया अरे ये कौन से टाइम में लाइट जाने का यार सकून से बैट के इंजॉई भी नहीं कर सकता कोई अजीब इतनी अच्छी सिर्फ चल ली थी दिमाग खराब होके रह गया है सब को मुझे ही परेशान करना है एक तो बेवक्त लाइट बन कर देते है अच्छी खाजी सिर्फ चल ली थी हस्ता मुस्कुराता इंसान तो इस मुल्क को पसंद ही नहीं चाय बना के पियूं सर में दर्दो रहा है अरे दूद कहां चला गया अरे बेटा तुझे कितनी दफ़ा माना किया मैं इसमें से दूद मत पिया कर मैं तेरे लिए अलग से प्लेट में रखता तो हूँ फिर क्यों तो इसमें मुह मारती है अच्छा है कहां से बनाओ मैं दूद भार से लेकर आना पड़ेगा अरे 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 क्या हो गया कल रात में ही तो प्रक्रोड नल आके खड़ा किया है पता नहीं क्या क्या मुसीबत आ जाती एक दम क्या मुसीबत है यार जिन्दगी सकून से गुजारी नहीं सकता है अरे हो जा मेरी माँ वे यार मेकैनिक के पास जाने ही पड़ेगा है चोटे यह दस नंबर का पाना है यह बाइक खोल यार इतनी देर से काम कर रहा है तो अपे इस टाइम तक तो टायर खोल देना चाहिए तीसरे में चौदे में को पहुंआ हो इल बेटा जरा यह देख लो बाइक में कोई मसला हो गया ह मेरि भाइक खराब हो गई है चेक कर लो इसको चान्साइज गोगे 살 करता है तो चाचा पागिस्तान में किस चीज में मिलावत नहीं है यह बताओ अच्छा तो बिटा एक काम करो ये पेट्रॉल निकाल लो मैं दूसरा नया पेट्रॉल डाल के इसको ले जाता हूँ अरे चाचा रोको जारा सबर करो ब्रेक मारो ये पताओ गाड़ी बंद कैसे होई थी बिटा कोई दो तीन जटके लगे थे फिर अचानक से बाइक बंद हो जाते वे तुमसे में बाइक ले लूँगा ठीक है चाचा आपकी गाड़ी फिट कर दूँगा तीसरे में चौची में कुम पॉय ओइल हाँ चोटे चाचा की गाड़ी लगा लंबा गाव में बेटा दूद क्या है एक सो नवे रुपे एक सो नवे महाई कितनी बढ़ गई अभी दो साल पहले नवे ता अभी एक सो नवे चाचा पिटा एक किलो निकाल दो येलो चाचा आहां लाओ मुझे दे दो ये पैसे काट के मुझे वापिस कर दो ने ने तजरुबे चले इस मुल्क के अंदर अरे पैटरॉल में कब से मिलावाट होने लग गई पैटरॉल तो सीधा सीधा होता है सही से ठीक कर दे ये मेरी बाइक एक चाय पीना मिशन हो गया मेरे लिए ये दूद मुझे कुछ शही नहीं लग रही कैसा दूद है अरे अरे ये तो पानी है पहले मिलाते तो दूद में पानी अब कमचत पानी में दूद मिला रहे त्रह पीते दूद पती अब हम पियेंगे पानी पती क्या होगी अस हो गिए इस मुल्को हॉ इतनी मिलावत जो चाप यही चाय पीनी पड़ेगी क्या करें अब नसीब में मिलावटी लिखी ए अरे गैस को क्या हो गया इकम बखत गैस क्यों नहीं आ रही हम अरे यार अभी इफ़ता रहा होती मुझे कोई मसला नहीं होता जब से वो गई है मेरे तर्मसले मसाइली पैदा हो गये इस चाय पे वक्त बर्बाद करने से बहतर है मैं अपनी बाई की लेकर आ जाओ पता नहीं उसने बनाई होगी नहीं बनाई होगी चाचा की बैक बन गई काम होगी है सारा? जी क्या काम किया है? कार्पिटर का मसला था साफ कर दे पांस रुपर खर्चा है अब बाँसो का खर्चा अब फोगे वाई अब पांगे लेका चाचा की बाईक देड़गों गंटे हमारे पास खड़ी हुई है तु बुल लेका है तुन चाचा बड़ा अमीरा रादी है बहुत दौत है उसके पास क्या सारी दौलत कपर में लेके जाएगा? तोड़ी की दोलत हमेह मिल जाय तो क्या मसला है क्या वलता है एक कापकर्ट बना को इन चाचा की वाइक में एंजन का काम हुए इलिक पिष्टन डले नाय जल्दी लेके टाइम नहीं है वेल डलय नया तिया ट्यूनिंगी भी हुई है और कारपेटर का मसला था कारपेटर चे भीदा का मिरें चान की का लिजार तेखंग शुक्न आएं ऊपघा किर दो बढ़ना उपाधा जात है जुटेख गाल कि एड़ धुर मेरे आ भताइक बता का साथ मारसे किसी साथ से बोल लो भाई तुमने कहता कि सिफ पैट्रॉल खराब होगी पैट्रॉल निकाल के चेंज कर दिया होगा और किया इसमें खर्चा हुआ है चाचा एक तो उस्ताद के पास आपको आना मता है उपर से इतबार भी नहीं करते घलत बात है यह देखो आपका मैं समझा 1,500 का खर्चा होगा चाचा चलो एक काम करो इतने तो जालिम हम लोग भी नहीं हम इमानदार लोग है दस अजार आट्चो का खर्चा है ना आपका 10,000 रुपे देना चलो बेटा एक काम करो तुम ये 5,000 रुपे पकड़ो 5,000 मैं तुमें बाद में दे दूंगा चाचा दे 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 ना लेकिन आप दे दूंगा बेटा दे दूंगा कई भाग नहीं रहू मैं अब तो सही चलेगी ना बाइक मेरी आप चाचा आपकी गाड़ी ते एक दम चकास हो गई इसको लेकर हज़राबाद निकल लो टेंशन नहीं है चलो ठीक है अचा चाचा बात स से मिलने का फैसला किया तुम सही वक्त में इस मुल्क को छोड़ के चली गई क्योंकि अब यहां पे कुछ रही रहा आई दिन डकेतिया चोरिया कुछ नहीं पता आपको कब वो गोली मार के चले जाए ना गैस आती है ना बिजली आती है और शक्स दो नंबरी कर रहा है और शक्स मिलावट कर रहा है इफत मैंने फैसला कर लिया है मैं बहुत चल तुमारे पास हा रहा हूँ बहुत चल तुमारे पास हा रहा हूँ बेटा मुझे एक रसी दे दो चाचा किते मिटर चाहिए रसी बेटा कम से कम 6 मिटर की रसी चाहिए चाचा अच्छी कंपनी की दू कर दो कि एनायों कि ए आख सर्डेती आख सम ए रहां ए खorit कि पHigh कि अ जाई सकने सो का ए ट ऍषफ वना चार है वश्यक सा ओा किस का ला सब्सक़्ग्शब tus branch यहाँ, यहाँ है together कि ओで Nah बार कर दो कर दो ईब कर व्क एंध्याय ? इब अथ , इफातारः इफातारः ? इफातारः ? इसप्रंद ओफ मेरा कमरह है ? रस्सी ! रस्सी भी टूट गई पाकिस्तान की कोई भी जीज एक नंबर नहीं है सब कुछ दो नंबर है तो मर नी रही सकता तो बेना इतना मुश्किल है बेटा मुझे यह चुह मार दवाई दे दो चाचा चुह बड़ा है चोटा है चुह तो बेटा बहुत बड़ा है मिझे ऐसी दवाई दो के चुआ एक सेकिंड में मर जाए अरे चाचा आपको ऐसी दवाई दोंगा ister चुआ क्या क्या सुआ का पूरा खांदान मर जाएगा नई-नई बेटा चुआ का कोई नहीं है चुआ बिल्कुल अकेला है बिल्कुल अकेला अरे चाचा टेंचेन क्यों ले रहे हो अपनी कॉमपणी की ऐसी दवाई दूंगा ना चुए का बाब भी मर जाएगा ये देखो ये क्या है चाचा ये बहुत खतरनाक चुए मार दवाई है आप इतनी सी डालना सिर्फ चुआ सूंगेगा और कल्टी शाट का नारा ज्यादा मट डाल देना वरना आज पास के सारे चुए मर जाएंगे चुए आज तो तेरी मौत पक्की है अज तो तेरी मौत पक्की है अजिए कुछ हो क्यूंने रहा है यह तो जूस है जहर में भी मिलावट हर चीज में मिलावट तो बैबाई मैं तो पागल हो जाँगा तो यह थी पाकिस्तान की कहानी अगर वीडियो पसंद आईए तो लाइक करें कमिन करें और सब्सक्राइब करें यार बैल आइकन दबाना मत भूलिएगा